हेलो फ्रेंड, तो आज हम बनाने जा रहे हैं कुलचे। तो इसके लिए पहले हम दो कप मैदा ले लिए हैं, एक चम्मच चीनी, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच बेकिंग सोडा और दो चम्मच रिफाइन ऑयल। और यहाँ हम पतला सा दही ले लिए हैं। दही को हम अच्छे से पहले ही फेंट लिए थे। अब हम सारे को अच्छे से मिक्स करेंगे। मेरा अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके सॉफ्ट आटा तैयार करेंगे। तो देख सकते हैं मेरा जो आटा है वो तैयार है। अब इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो इधर मेरा पाँच मिनट आटा का हो गया है। तो इधर हम गैस ऑन करके तवा चढ़ा दिए हैं और इधर एक छोटा सा लोई ले लिए हैं। पहले उसे हम हाथ से फैला लेंगे। उसके ऊपर हम धनिया पत्ता ऐड करेंगे। उसे अब हम हल्का बेल के उसके ऊपर हम थोड़ा सा कलौंजी ऐड करेंगे। इसे ज़्यादा पतला नहीं किए हैं, थोड़ा मोटा ही बेले हैं। अब हम दोनों तरफ अच्छे से पहले सेक लेंगे। तब हम दोनों साइड तेल लगाएंगे इसमें। तो देख सकते हैं मेरा जो कुलचा है वो बनके तैयार है। ऐसे ही है सारे एक एक करके हम सारे कुलचा को बना के तैयार करेंगे। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.